नमस्कार, आप मुझे देख रहे हैं MNS news live पर। देखते हैं आज की कुछ खास खबरें। सुकमा जिले में नक्सलियों से मुठभेड़ के बाद लापता 7 सुरक्षा कर्मियों के शव बरामद। छत्तीसगढ़ पुलिस ने बताया है कि राज्य के नक्सल प्रभावित सुकमा जिले में शनिवार को नक्सलियों से मुठभेड़ के बाद लापता हुए 17 जवानों के शव बरामद किए गए हैं। इस हमले में कम से कम 15 जवान घायल हुए थे, जिन्हें एयरलिफ्ट करके रायपुर भेजा गया था। घायलों में 3 जवानों की हालत गंभीर है। वायरल मैसेज में दावा, एक साथ तालियां बजाने से मरेगा कोरोना वायरस, सरकार ने बताया फर्जी। व्हाट्सएप और सोशल मीडिया पर एक मैसेज वायरल हुआ है, जिसमें कहा गया कि एक साथ तालियां बजाने से पैदा होने वाली वाइब्रेशन से कोरोना वायरस मर जाएगा। सरकार ने इसे फर्जी खबर बताते हुए कहा कि इससे वायरस नहीं मरेगा। दरअसल प्रधानमंत्री ने जनता कर्फ्यू के दौरान शाम 5 बजे तालियां थालियां बजाकर मेडिकल स्टाफ का आभार जताने को कहा था। फ्लाइट में था कोरोना वायरस का संदिग्ध मरीज, कॉकपिट की खिड़की से बाहर निकला पायलट। एयर एशिया की पुणे दिल्ली फ्लाइट में कोरोना वायरस के संदिग्ध मरीज के यात्रा करने का पता चलने पर लैंडिंग के बाद पायलट के कॉकपिट की स्लाइडिंग विंडो से बाहर निकलने का मामला सामने आया है। दरअसल संदिग्ध पहली लाइन में बैठा था, इसलिए अन्य यात्री व क्रू पिछले दरवाजे से उतरे। हालांकि बाद में इस शख्स का टेस्ट नेगेटिव आया था। अब आप हमारे channel को ऐप पर भी देख सकते हैं। प्ले स्टोर में जाकर MNS Hindi लिखें और ऐप download करें। साथ ही साथ आप हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक कर सकते हैं और उन पर भी खबरें देख सकते हैं। लिंक, ट्विटर, हाइक और इंस्टाग्राम पर भी आप हमारी खबरें देख सकते हैं। आप हमारे channel को यूट्यूब पर भी देख सकते हैं और इसे यूट्यूब पर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। फिलहाल वक्त हो चला एक ब्रेक का। ब्रेक से लौटने के बाद देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें देखने के लिए बने रहे MNS news live के साथ। नमस्कार।